मेरा नाम कि अश्रफ खान और आप सभी का स्वागत है स्ट्वाइक एन पॉकेट केरम लर्निंग यूट्यूब चैनल की एक और नई केरम लर्निंग वीडियो में आज की इस वीडियो में मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं बलकि 4-4 ब्रेक टू फिनिश एक ही वीडियो में दे रहा हूँ, ये वीडियो बहुत ही ज्यादा स्टेशल है क्योंकि आज की इस वीडियो में हमने कंप्लिट कर लिए है, पूरे 50 ब्रेक टू फिनिश यानि कि जब से हमने ये टागेट रखा था जब से हमने ये शुरुवात करी थी कि हम 100 ब्रेक टू फिनिश कंप्लिट करेंगे, उसमें हमने आज पूरे 50 कंप्लिट कर लिए, इसलिए मैंने आज का ये वीडियो कुछ ज्यादा स्पेशली आप लोगों के लिए, मतलब ज्यादा ब्रेक टू फिनिश करी है, और आज क पिए 50वा ब्रेक टू फिनिश मेरा वन अ फी प्रिक टू फिनिश है, मेरा मेरा दीम ब्रेक टू फिनिश हुआ जिब पचासवा बुरू कि बाद करता हूँ तो अब यह जो आप देख रहें ऑर तालीस वा ब्रेक टू फिनिश ए कर मैं पॉजिचन के बार में भी बात तो यह कट मारके हमने जो difficult white थी उस white को इस cut से release किया और उस cut से release करने के बाद में अब वो एकदम सीधी हो गई हमें तो वही coin जो release हुई हुई coin से हम जो दो और difficult है उसको भी release करेंगे तो इसको एक straight cut मारेंगे straight cut मारके black को push करेंगे black से push करने के बाद में वाइट एकदम ज्यादा आसान हो गई और यह white इस pocket में जाएगी और वह white उस pocket में जाएगी तो यह बहुत आसानी से हमने slam कर लिया दोस्तों मैं आपको फिर से एक बार बोल रहा हूँ यह जो अब आप देख रहे है 49 वाप रिक्टो फिनिश तो आप देख सकते हैं यहां पर 49 वाप रिक्टो फिनिश है यह तो यह ब्रेक काफी अच्छा हुआ काफी accurate ब्रेक है striker भी कहां पर रुखा था आप देख सकते हैं तो पहले direct queen हमें खुली मिली सीधा queen पर ब्रेक होने के बाद में सीधी queen खुली मिली इसका मतलब extraordinary break है दोस्तो extraordinary break के बाद में cover easy हम queen मारने के बाद में cover easy करेंगे और यह straight cut मारेंगे अब आप ध्यान से देखिए position क्या है तो अब यहां पर थोड़ा सा calculation लगाना पड़ता है कि किस से क्या खुलेंगे तो यह straight cut हमने मारी कि straight cut से मार के कुछ positions हमने push करी तो इससे कुछ नहीं करना है इसको सिधा मारना है क्योंकि बाकी सारी position बहुत आसान है क्योंकि यह पूरा open हो चुका है पूरी position खुल चुकी है क्योंकि break ही इतना अच्छा था कि इसमें कुछ करना ही नहीं पड़ा हमें कर दो सब रेडिमेट लगके आया बस थोड़ा साही से सिक्वेंस खेला हमने और यह हमने काफी आशनी से कल्या आप देखो इसको मारेंगे तो ब्लैक को थोड़ा सा आगे ढख लेंगे और यह अब यह जो वाइट को मारते है उसके बाद में यह यह वाइट जाएगी उसक को थोड़ा दूर से मारना पड़ा जा नहीं रही इसा नहीं बोल सकते लेकिन और डाउट फुल है मतलब ब्लैक को इसा लागा कि स्ट्राइकर टच होगा देखो अभी भी सरकल से मारने के बाद भी ब्लैक के कितने बाजु से स्ट्राइकर गया तो खेर वही बताना था इसलि अब ही अगर हम वाइट स्लाम करते हैं तो हमारी हाफ सेंचुरी कंपलिक हो जाएगी ब्लैक टो फिनिश की तो खेर ये ब्रेक हमने मारा ये ब्रेक मारने के बाद में ठीक ठाक है ब्रेक एक डम एक्स्ट्रोडर्डरी अच्छा में नहीं बोलूँगा ब्रेक में सिर्फ औ ब्रेक मारने के बाद में हमने मारी और दूसरी खुल गई तो थम वाली चोड़के वाइट जा रही तो वह वाइट मार लिए कनेक्शन मार लिए अब देखिये दोस्तों अब तो एक थम के अलावा कुछ नहीं जा रहा है इसमें अभी ध्यान से देखो तो अब एक कट है ह अगर मारते है तो यह आसन है नहीं यह अपने आप में मुश्किल है इसको बं बनाना है वह तो बात छोड़ो लेकिन उसको पहले उसी कोई को पोकेट में मारना मुश्किल होता है अगर वह चली गई तो फिर वह बं बनता है बं बनता है तो फिर आपकी पोजिशन ओपन हो है तीन वाइट इसमें आसानी से खुल गए तो हमने थम मारके कुईन को थोड़ा एजी रिटन के लिए लाने की कोशिश करी थी लेकिन वो चिटक गई भाई वो तो ऐसा मतलब ऐसा हो गया कि बहुत ज्यादा चिटक गई और बहुत ज्यादा टफ हो गई कुईन अपने आप पंच मारो ऐसा तो आपका स्ट्राइकर कहां पर उकता है जगे पर उकना चाहिए देखो कैसे डिस ब्रेक मारा स्ट्राइकर ने और कॉइन बिल्कुल फ्रेम को चिटक के पॉकिट में गई तो यह है बहुत ही प्यारा पंच ट्रोक दोस्तों एक कट मारी डिफिकल्ट जो मजा लेते हैं थोड़ा बहुत प्यारी पीस थी तो मैं बात करता हूं लास्ट कोईन और वह भी पचासवे ब्रेक टू फिनिश की और वह भी इतनी दो तीन कोई डिफिकल्ट मारने के बाद में लास्ट कोई ऐसे मारी तो यह एक्स्ट्राइडनरी ब्रेक टू फिनिश जो मिल रहा होगा यह ब्रेक भी एक बार देखते तो पचास तो कंप्लीट हो गए तो अभी शुरू करते हैं फिफ्टी वन फिफ्टी वन की मतलब पचास के आगे बढ़ गए हम लोग फिफ्टी एक आवन वा ब्रेक टू फिनिश है हमारा फिफ्टी फरस्ट तो अब यह ट् नार जो संटर के पोजिशन है उसको हमने रिलिज respuesta कर लिया दोस्तों रिलिसकरने के बाद अब देखिए यहां पर queen जा रही मुएंब क्यों सिधी नहीं को पर क्यों जारीBut को ब्रेश करते हुए हुआइव को पोगिट किया तो क्विण काफी आसान हो गई अब मैं अगर देखता हूँ तो queen गई cover गया cover के बाद में बाकी तीन white है कैरम पे जो बहुत ही ज्यादा difficult है अब यह जो उपर की तीन एक thumb छोड़के बाकी की तीन difficult है तो यही thumb से हम bum बनाएंगे तो हमने वही किया scissor grip से मारा scissor grip से मारने के बाद में उसको cut किया मीचे और यह position बना कुछ ऐसे और आप देखता हूँ अगर मैं तो दी जी हाँ दूस्तो यह एक shot है जो white पे जाएगा लेकिन इसमें क्या करना है आपको आपको यह जोर से मारना पड़ेगा क्योंकि देखिए दूसरी वाइट जो है यह दूसरी white आपको अगर आप slow मारते ना तो यह बीच में अटक जाती देखिए वहाँ पे कैरम लेका है न वहाँ पे कहीं पर अटक जाती तो यह pocket टक लाना था आपको तो इसलिए आपको जोर से मारना था वो जोर से मारने के बाद में यह दो coin तो बहुत easy है तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मुझे पुरी उम्मीद है वीडियो लेके आता रहता है तो थैंक यू सो मुझ पूर वचिंग My Caram is the specialized online store of the Caram Boards if you are looking for Caram Board, Stand, Lamp Shades, Caramman, Striker, Powder, Caram Cover, Caram Pockets or any other Caram Accessories My Caram is the one-stop solution 100% original and genuine products you will get on my Caram BoSit website if you have query or doubt call 888-987-57038